दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं नील भट और नेहा सर्गम एक समय में टीवी इंडस्ट्री के मोस्ट फेमस और लवेबल कपल माने जाते थे जिन्हें दर्शक हमेशा साथ देखना पसंद करते थे और इनके बीच की लव केमिस्ट्री और बॉर्णिंग भी दर्शकों को बेहत पसंद थी पर आज नील भट अपनी कोल स्टार एश्वर्या शर्मा के साथ शादी करके काफी खुशाल जिंदगी बिता रहे हैं तो नेहा सर्गम ने अभी तक शादी नहीं की और सिंगल हैं लेकिन एक समय ऐसा था जब दोनों एक दूसरे से बेंतहा महबत किया क तो ऐसा क्या हुआ था कि दोनों प्यार करने की वज़ाए एक दूसरे से नफरत कर बैठे आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं तो बनी रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंतक और वीडियो को लाइक करना ना भूले जैसा कि आप सब जानते हैं कि नेहा सरगम और नील भट एक समय पर टीवी नस्टी के सबसे फेमस कपल थे जो हमेशा अपने अपने प्यार को लेकर काफी जादा सुर्ख्यों में रहे थे दोरों एक दूसरे से बेपनह महबत करते थे और अगर बात करें कि इनकी पहली मुलाकात कहां हुई थी तो आपक कि भूमी का में नजर आए थी और इसे सीरियल के दौरान ये दोनों एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त बने और सेट पर साथ में टाइम स्पेंट करने लगे थे जिसके कारण नील भट अपने कोस्टार नेहा सरगम के प्यार में गिरफतार हो गए थे नील भट नेहा स सरगम को भी इनसे प्यार हो गया था और ये दोनों एक दूसरे को यही सेट डेट करने लगे थे और सीरियल के खत्म हो जाने के बावजूद ये दोनों बाहर साथ में कई बार स्पाट हुए जिससे उनके फैंस को अंदाजर लग गया था कि ये दोनों रिलेशन्टिप में इनके साथ आगे अपनी पूरी लाइफ बिताने का सोच लिया था और कुछ सालों में ये दोनों शादी भी करने वाले थे पर जिन से नील भट ने अपनी लाइफ में सचा प्यार किया था आगे चल कर नेहा सरगम ने किसी और शक्स के लिए नील भट को धोका दिया जिसके चलती अभिनेता नील भट काफी जादा तूट गए थे और इसे कारण नील भट इनसे बेहत नफरत करने लगे थे और इसी तरह दोनों का प्यार नफरत में बदल गया और फिर कुछ सालों बाद एश्वर्या शर्माइन के जिनके साथ नील भट शादी करके खुशाल जिन अंदगी बिता रहे हैं यही कारण है कि नील भट और नेहा सरगम एक दूसरे से बेहत नफरत करते हैं और एक दूसरे से बात करना तो दूर देखना भी पसंद नहीं करते तो दोस्तों आपको क्या कहना है नील भट और नेहा सरगम के बीच की नफरत के बारे में जानकर आ आप अपनी राय हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके ज़रू बताएं और साथ ही टीवी जगत से जुड़िये ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें